नमस्कार साथियों, इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि यदि माता का Blood Group A तथा पिता का Blood Group B हो तो होने वाली संतान का Blood Group क्या होगा, या फिर इसका उल्टा भी हो सकता है कि माता का Blood Group B तथा पिता का Blood Group A हो तो होने वाली संतान का Blood Group क्या होगा। तो आइए देखते हैं, इसको समझते हैं। <clears throat> सबसे पहले हमें जानना होगा जीनोटाइप। देखिए यहाँ पर हम लोग दो वर्ग की बात कर रहे हैं, एक है ए और दूसरा है बी। तो हम लोग यहाँ पर माता पिता का जो सिलेक्शन है इनमें से हमने ए और बी से किया हुआ है। अभी इनके बारे में हमने यहाँ पर आपसे क्वेश्चन नहीं पूछा है, तो इसलिए इसको हम लोग बाद में देख लेंगे। ए और बी में देखते हैं कि ए का जो जीनोटाइप होगा, देखिए वो आई जो है वो आपका जीनोटाइप रिप्रेजेंट करने के लिए होता है। तो इसमें दो तरीके से आई ए आई ए हो सकता है या आई ए आई ओ हो सकता है। इसी प्रकार बी का जो जीनोटाइप होगा वो आई बी या आई बी हो सकता है या फिर आई बी आई ओ हो सकता है। तो ये इनका मतलब कि कौन सा किससे जीन मिलेगा, तो जैसे अगर इसका इसका मिलेगा तो एक ग्रुप बनेगा, अगर इसका इससे मिलेगा तो एक ग्रुप बनेगा, इसी प्रकार इसका इससे मिलेगा तो एक ग्रुप बनेगा और इसका इससे मिलेगा तो एक ग्रुप बनेगा। यानी कि चार केस में हम लोग इसको देखेंगे कि चार केस हो सकता है, चार तरीके के जो इसमें Blood Group हैं वो चार तरीके से मिल सकता है। तो सबसे पहले हम लोग आई ए ए और आई बी बी यानी कि जो इसमें पहला वाला है इसको मैच करा के देखते हैं कि इसको मैच कराएंगे, अगर मान लीजिए ये दोनों जीन मैच करते हैं ए और बी से तो कौन सा Blood Group प्राप्त होगा। तो पहले इसको देखते हैं। तो यहाँ देखिए एक एक को आपको मैच कराना है कि जब इसका आई ए का ये वाला जो है, जब इसका एक जीन मिलेगा किसके, माता के आई बी से, तो Blood Group क्या होगा, ए बी होगा। जब पिता का ए यहाँ पर आई ए जीन लिया जाएगा, दूसरा इसी से देख लेते हैं, आई ए जीन ही रहेगा, जब माता का मान लीजिए दूसरा वाला जीन होगा तो भी ए बी ही होगा। इसी प्रकार पिता का जो दूसरा है वो भी आई ए है और अगर माता के जो पहले जीन से मैच करेगा तो भी ए बी Blood Group होगा, और जब पिता के दूसरे जीन से माता के दूसरे जीन को मिलाया जाएगा तो भी ए बी Blood Group प्राप्त होगा। तो देख पाते हैं कि जो पहली स्थिति है केस वन, इस अगर इस केस में कि अगर पिता के जो ए जीन्स हैं और बी जीन्स हैं अगर ये मिलते हैं तो संतान कैसी होगी, ए बी होगी, ये आपका श्योर होगा। तो पहली केस में ए बी होगा। दूसरा केस क्या हो सकता है, क्योंकि हमने आपसे कहा कि पिता में तो आई ए आई ओ हैं, तो हम लोग पहले पिता के पहले वाले ही जीन की बात कर रहे हैं, आई ए आई ए। तो अब यहाँ माता का जो दूसरा वाला है उसको मिला लेते हैं। अगर आपको कन्फ्यूज़न हो रहा है तो आप पहले वाले इमेज पर जाइए, यानी कि अभी पहले हमने इसको मिला के देखा केस वन में, अब हम लोग केस टू में क्या कर रहे हैं, ए ए और बी ओ से यहाँ पर मिलाएंगे। तो जो केस टू है हम लोग इसको देखने जा रहे हैं, अगर ये ये जीन मिलते हैं तब कौन सा Blood Group होगा। तो केस टू में देखिए, केस टू में इसमें देखिए पिता में दो जीन हैं, माता में दो जीन हैं। तो ए जो है अगर मिलेगा माता के बी जीन से तो कौन सा Blood Group होगा, ए बी। अगर पिता का ए ही जीन रहता है और माता का यहाँ पर ओ जीन अगर मैच होगा तो ए ओ, तो देखिए जो ए होगा वो ओ पर प्रभावी होगा, तो इसीलिए संतान कैसी होगी, ए Blood Group का होगा। जब ए ओ के साथ में कोई आएगा ए या बी तो वो प्रभावी होगा, ए या बी होगा। तो यहाँ ए ओ है तो ए Blood Group होगा। <clears throat> इसी प्रकार पिता का ए जीन जब यहाँ पर आएगा तो और उसमें माता का अगर बी जीन मैच करता है तो वो संतान कैसी होगी, ए बी Blood Group का होगा। और जब यहाँ पर माता का पिता का ए जीन और माता का ओ जीन मैच करेगा तो ए ओ, यानी कि इस स्थिति में ए Blood Group ही होगा। तो दूसरे केस में हम देख पाते हैं कि जब पिता का ए ए जीन माता के बी ओ जीन से जब मैच करता है तब इन केसेस में जो संतान होगी या तो वो ए बी होगी या तो ए होगी। इसके फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांसेस होंगे इस केस में कि वो ए बी हो सकता है और ए Blood Group का हो सकता है। आइए तीसरा केस देखते हैं। इसमें जो पिता का दूसरा जीन है उसको माता के पहले जीन से मिलाते हैं। तो इसको अब यहाँ पर इमेज में देख लेंगे किसको हम लोग मैच कराने जा रहे हैं। यानी कि अब क्या करेंगे, पिता का ये दूसरा वाला लेंगे जीन, एक बार इसको तीसरे केस में मिलाएंगे और फिर चौथे केस में इसको मिलाएंगे। ठीक है, तो आई ए ओ को मिलाते हैं बी बी से, ए ओ को बी बी से। तो अब यहाँ पर माता पिता में जो केस थ्री है उसको हम लोग देखते हैं। तो ए ओ को मिला रहे हैं बी बी से। तो देखिए पहले में जब ए और बी मिलेगा तो ए बी Blood Group, इससे ए मिलेगा, इससे बी मिलेगा तो ए बी Blood Group होगा। जब ओ और बी मिलेगा तो बी प्रभावी होगा यानी कि बी Blood Group होगा। जब ओ और बी मिलेगा तो यानी कि बी, यहाँ भी फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांसेस होंगे कि वह जो संतान होगी वो या तो ए बी होगी या तो बी होगी। तो अब आप देख पा रहे होंगे कि दूसरे केस में ए बी के साथ में ए के चांसेस थे, तीसरे केस में ए बी के साथ में बी के चांसेस हैं। ठीक है, इनमें से कोई भी संतान इस स्थिति में हो सकती है। तो अभी तक हमको ए बी Blood Group मिल चुका है ए बी के मिलने से, और ए Blood Group मिल चुका है और बी Blood Group मिल चुका है। तो देखना है कि क्या ओ Blood Group भी हो सकता है संतान का। तो चौथा केस जो हमने आपको बताया वो यहाँ पर क्या करेंगे कि पिता का जो दूसरा जीन है उसको माता के दूसरे जीन से मिलाते हैं।
तो क्या होगा, जब ए मिलेगा पिता के बी से, पिता का ए होगा और माता का बी होगा तो क्या बनेगा, ए बी Blood Group होगा। जब पिता का ए होगा और माता का ओ होगा तो ए ओ यानी कि ए Blood Group बनेगा, <clears throat> ए प्रभावी होगा। जब पिता का ओ जीन होगा और माता का बी जीन होगा तो ओ बी यानी कि यहाँ बी प्रभावी होगा तो बी Blood Group होगा। और इस जब पिता का ओ जीन होगा और माता का भी ओ जीन होगा तो ओ ओ यानी कि ओ Blood Group ही प्राप्त होगा। तो ये चौथी स्थिति ऐसा है कि इसमें आपको चारों Blood Group मिलते हैं, यानी कि यदि माता पिता ए बी हैं और उनके जो जीन मिलते हैं वो ए ओ और बी ओ इनमें से कोई भी मिलते हैं तो चारों Blood Group प्राप्त होने की संभावना हो जाती है। तो हर Blood Group की 25% संभावना होगी कि ए होगा कि बी होगा, ए बी होगा या ओ होगा। तो इस प्रकार हम देख सकते हैं कि रिजल्ट जो आता है कि यदि ए माता है या पिता, बी पिता है या माता, यानी कि जब माता पिता ए बी के होंगे तो संतान जो है वो चार स्थितियों में से कोई भी एक स्थिति हो सकती है और उनमें से संतान चारों Blood Group में से संभव है। तो आपसे ये विकल्प पूछा जाएगा कि कौन सा जो Blood Group है वो संभव है। तो ए और बी यदि माता पिता हैं तो चारों Blood Group संभव हैं, इनमें से ऐसा कोई भी Blood Group नहीं होगा जो संभव नहीं हो। तो यही एक ऐसा है, ए और बी जब माता पिता होंगे तो चारों Blood Group आपके बनेंगे। तो ये आपका एक, इसी तरीके से हम लोग देखेंगे कि जब ए और ए बी या बी और ए बी या ओ के साथ में जब माता पिता होंगे तो उनका, उनकी संतान कैसे होंगे उसको हम लोग अपने अगले वीडियो में देखेंगे। पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, जिसमें हम लोग देखेंगे कि यदि माता का Blood Group A हो और पिता का Blood Group A B हो तो होने वाली संतान का Blood Group क्या होगा। तो इस तरीके से हम लोग एक एक Blood Group को देख लेंगे। तो हम लोग ऐसे ही सारे का बना सकते हैं, तो आप उसमें समझ जाएंगे कि आपको कभी इसको याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि संतान किस Blood Group की होगी। Thank you.